So good morning students, welcome back to my class. Today we are going to discuss some helpers at home. हमारे घर पर कुछ हेल्पर्स हमारी हेल्प करने के लिए रहते हैं। जैसे some people help us in our daily household chores. कुछ लोग हमारे घर के दैनिक क्रियाकलापों में हमारी हेल्प करते हैं। जैसे a gardener takes care of our plants. एक माली जो होता है गार्डनर, वो हमारे प्लांट्स की देखभाल करता है। A housemaid sweeps, cleans utensils, washes clothes etcetera. एक हाउसमेड जो होती है वो हमारे घर की सफाई करती है, हमारे बर्तनों को धुलती है और हमारे कपड़ों को भी धुलती है। A driver drives our vehicle. हमारी गाड़ी को एक ड्राइवर चलाता है। इसके बाद हम चलेंगे वर्कर्स इन ए कम्युनिटी। हमारे कम्युनिटी में, हमारी कॉलोनी में भी कुछ हेल्पर्स होते हैं, कुछ वर्कर्स होते हैं। In a community different people do different kinds of work. हमारी सोसाइटी में, हमारी कॉलोनी में अलग-अलग लोग ऐसे होते हैं जो अलग-अलग काम करते हैं। जैसे a tailor stitches and mends clothes. एक टेलर जो होता है, एक दर्जी जो होता है, वो हमारे कपड़ों और को सिलता है और उनकी मरम्मत भी करता है, रिपेयर भी करता है। जैसे हमारे कपड़े हैं, वो नए कपड़े भी सिलता है और जो हमारे कपड़े फट गए हैं उनको भी वो ठीक करता है। A barber cuts people's hair. Barber क्या करता है? एक नाई जो है वो हमारे बाल को काटता है। जब हमारे बाल बड़े हो जाते हैं तो उसको काटता है। A cobbler repair shoes. मोची क्या करता है? एक काबलर जो है हमारे जूतों को रिपेयर करता है, जूतों, जूते अगर फट गए हैं तो उनको सिलता है। A plumber fixes taps and leaks. Plumber क्या करता है? प्लम्बर हमारे घर के पाइपलाइन को ठीक करता है और टैप्स को भी ठीक करता है। A green grocer sells fruits and vegetables. Green grocer हरी सब्जियां और फल बेचता है। A doctor treats the sick and injured people. Doctor क्या करता है? बीमार और घायल लोगों की देखभाल करता है, उनको दवा देता है, उनका इलाज करता है। A teacher helps children.
Learn at school. Teacher क्या करता है? टीचर बच्चों को पढ़ाता है। What is it called? The work people do for living is called their occupation. ऐसा वर्क, ऐसा कोई भी काम जिससे कोई भी व्यक्ति धन कमाने के लिए करता है, उसे हम ऑक्यूपेशन कहते हैं। ऐसा कोई भी काम जो एक व्यक्ति, कोई भी आदमी धन कमाने के लिए, पैसा कमाने के लिए करता है, उसको हम ऑक्यूपेशन कहते हैं। The money that people earn from their occupation is their income. लोग अपने काम से जो पैसा कमाते हैं उसको उस आदमी की, उस व्यक्ति की इनकम कही जाती है। जैसे मैं आप लोगों को पढ़ाता हूँ, तो आप लोगों को पढ़ाने के लिए, पढ़ाने के बाद जो मुझे हर मंथ सैलरी मिलती है वो मेरी इनकम है। समझ में आया? आपके पापा, आपके मम्मी पापा कहीं भी काम करते होंगे, उनकी जो मंथली सैलरी होती है उस सैलरी को उनकी इनकम कहा जाता है। People spend their income to meet their to meet their daily needs. लोग जो इनकम होती है लोगों की, उसको अपने दैनिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए स्पेंड करते हैं, खर्च करते हैं। यानी खाने पीने में, बच्चों की फीस में, कपड़े कपड़े सिलने सिलवाने में और बहुत सारा बहुत सारे तरह की ऐसी डेली नीड्स होती हैं जिनको फुलफ़िल करने के लिए लोग अपनी इनकम को खर्च करते हैं। That's all.